दुर्गा पूजा के धूम के बीच Bihar के पॉलिटिक्स में एक नई खबर आ रही है। Bihar के जिन चार विधानसभा क्षेत्रों में उपचुनाव होना है, उसके लिए कभी भी चुनाव आयोग घोषणा कर सकता है। नमस्कार, मेरा नाम अनूप नारायण सिंह है और आप Sach Talks के डिजिटल प्लेटफॉर्म को देख रहे हैं। लोकसभा चुनाव के दौरान Bihar के चार माननीय विधायक सांसद बनने में सफल हो गए और उसके बाद ये चार विधानसभा की सीटें, जिसमें तरारी, इमामगंज, बेलागंज और रामगढ़ शामिल है, खाली हो गई। अब इन चार सीटों के लिए 2025 से पहले Bihar में विधानसभा उपचुनाव होना है। ये जो चार सीटें हैं जहां विधानसभा का उपचुनाव होना है, इनमें तीन सीटें महागठबंधन की है और एक सीट एनडीए की है। आपको बता दें कि तरारी से विधायक रहे माले के सुदामा प्रसाद आरा के सांसद बनने में सफल हो गए और तरारी सीट खाली हो गई है। इसी तरारी सीट से अब भाजपा में शामिल हो चुके सुनील पांडे चुनाव लड़ना चाहते हैं और कहीं ना कहीं भाजपा तरारी में उपचुनाव के बहाने मतदाताओं के नब्ज को भी टटोलना चाहती है। महागठबंधन की तरफ से कम्युनिस्ट पार्टी की ये सीट है, तो जाहिर सी बात है कि कम्युनिस्ट पार्टी जिसे भी यहां से निर्धारित करेगी वो चुनाव लड़ेगा। बात इमामगंज की करें तो इमामगंज जीतन राम मांझी की परंपरागत सीट रही है। यहीं से जीतन राम मांझी विधायक थे और इमामगंज की सीट को खाली कर वो लोकसभा के सदस्य बन गए। अब जीतन राम मांझी अपने बेटे को इमामगंज से विधानसभा उपचुनाव में खड़ा करवाना चाहते हैं। इसी इमामगंज सीट से लोजपा रामविलास यानी चिराग पासवान की पार्टी भी एक मजबूत उम्मीदवार को आगे करके चुनाव लड़ना चाहती है। महागठबंधन की तरफ से भी कई सारे चेहरे हैं, पर क्या गठबंधन में आरजेडी ये सीट कांग्रेस या वाम दलों के लिए छोड़ देगी, यह कहना भी जल्दबाजी होगा। तीसरी सीट की चर्चा करेंगे, ये सीट है बेलागंज। देखिए, बेलागंज जो सीट है यादव बहुल है और यहां से सुरेंद्र यादव जो हैं वो आरजेडी के विधायक थे। महागठबंधन की सरकार में, Bihar सरकार में सुरेंद्र यादव मंत्री थे और सुरेंद्र यादव 2024 में संपन्न हुए लोकसभा चुनाव में जहानाबाद से आरजेडी के प्रत्याशी के रूप में चुनाव जीतने में सफल हो गए, तो बेलागंज सीट भी खाली है। पिछली बार बेलागंज सीट पर सुरेंद्र यादव ने यानी 2020 में जिसे हराया था उसका नाम था अभय कुशवाहा। जी हाँ, नाम को गौर से सुनिएगा, अभय कुशवाहा जदयू में थे पर 2024 के लोकसभा चुनाव के पहले अभय कुशवाहा ने आरजेडी की तरफ रुख किया। आरजेडी ने औरंगाबाद से अभय कुशवाहा पर दाव लगा दिया और अभय कुशवाहा भी सांसद बन गए। यानी बेलागंज में जो विधायक बने यानी सुरेंद्र यादव, तो जहानाबाद से सांसद बने आरजेडी के, और जिन्हें हराकर सुरेंद्र यादव बेलागंज से विधायक बने थे अभय कुशवाहा को, अभय कुशवाहा भी आरजेडी में शामिल हो गए और औरंगाबाद से सांसद हो गए। तो बेलागंज खाली है और इस बेलागंज सीट पर कई सारे नाम हैं। देखिए, यादव बहुल सीट है तो कई सारे यादव चेहरे हैं। जो जदयू की ये सीट है तो जदयू का उम्मीदवार तलाशा जा रहा है। इसमें एक पूर्व विधान पार्षद का परिवार है जो यहाँ से टिकट चाहता है। नीतीश कुमार के करीबी कई लोग हैं जो पटना से लेकर बेलागंज तक लगातार दौरा कर रहे हैं। कुशवाहा और यादव समुदाय में से किसी एक चेहरे को यहाँ जदयू उम्मीदवार बनाएगी, पर आरजेडी की तरफ से कौन होगा बेलागंज से? तो फटाफट आपको बता दें कि सुरेंद्र यादव, देखिए सुरेंद्र यादव लालू यादव के काफी करीबी हैं। हालांकि कई बार विवादों में भी सुरेंद्र यादव की जो छवि है, दबंग की छवि रही है, बेलाग बोलते हैं, पर लोकप्रिय हैं, जहानाबाद से सांसद हैं। तो बेलागंज से सुरेंद्र यादव अपने परिवार के किसी सदस्य को चुनाव लड़वाना चाहते हैं। चौथी सीट, देखिए ये जो सीट है रामगढ़, एकदम यूपी के बॉर्डर से सटा हुआ है। रामगढ़ जो सीट है राजपूत बहुल है और यहाँ से जो विधायक थे सुधाकर सिंह, महागठबंधन सरकार में कृषि मंत्री थे, हालांकि उन्होंने इस्तीफा दे दिया था। इस बार यानी 2024 में बक्सर से आरजेडी के सांसद के रूप में निर्वाचित हुए हैं। तो रामगढ़ से जगदानंद सिंह, उनके पिता जो आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष हैं, अपने छोटे बेटे को यहां से विधानसभा का उम्मीदवार बनाना चाहते हैं। पर चर्चा राजपूत बिरादरी से ही आने वाले और नीतीश कुमार से लगातार जुबानी और सोशल मीडिया की जंग लड़ने वाले, अपना विधान परिषद की सदस्यता गंवा चुके बिस्कोमान के निवर्तमान अध्यक्ष डॉक्टर सुनील कुमार सिंह के नाम की भी है। हालांकि डॉक्टर सुनील कुमार सिंह कई मौके पर कह चुके हैं कि वे पार्टी के एक सिपाही हैं और पार्टी जो निर्णय लेगी वो उन्हें मान्य होगा, चुनाव लड़ने की चर्चा बेकार है। पर जो अंदर की खबर है, सुनील सिंह के बहाने रामगढ़ में राजपूतों की नब्ज लालू टटोलना चाहते हैं, देखना चाहते हैं कि प्रभुनाथ सिंह आनंद मोहन के रामा सिंह के विदाई के बाद क्या राजपूत आरजेडी से जुड़े हैं? क्या जगदानंद सिंह राजपूत वोटरों को सुनील सिंह के नाम पर टर्न करा सकते हैं रामगढ़ में? हालांकि जो हमारे सूत्र हैं वो बता रहे हैं कि जगदानंद सिंह के बेटे का पलड़ा ज्यादा भारी है और ऐसे में जो सीट है रामगढ़, यहां से जगदानंद सिंह के परिवार का ही कोई चुनाव लड़ेगा। लेकिन बीजेपी की तरफ से कौन होगा? तो बीजेपी यहां पर जातीय समीकरण को ध्यान में रखते हुए किसी नए चेहरे को मौका दे सकती है। कई सारे चेहरे हैं। फिलहाल तरारी, इमामगंज, बेलागंज, रामगढ़ ये चार सीटें Bihar में हैं जहां उपचुनाव होना है और दावेदार कई हैं। प्रशांत किशोर भी पहली बार इन चार विधानसभा सीटों के बहाने Bihar में अपनी ताकत का एहसास कराने वाले हैं। इनमें दो सीटें ऐसी हैं जहां पर मुसलमान भी वोटर अच्छी भूमिका में है और यहां से एआईएमएम यानी ओवैसी की पार्टी भी चुनाव लड़ना चाहती है। पूरे घटनाक्रम पर रहेगी नजर। इसी तरह के पॉलिटिकल खबरों के लिए देखते रहिए Sach Talks के डिजिटल प्लेटफॉर्म को।